So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का सोशल साइंस का HOW DOES PRODUCTION TAKES PLACE का नेक्स्ट वीडियो। तो जैसा कि इसके लास्ट वाले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरीके से जो है प्रोडक्शन को इफेक्ट करने वाले फैक्टर्स में लैंड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर था। उसके अलावा लैंड के बाद जो, अ, हमने फैक्टर पढ़ा था जो कि प्रोडक्शन को इफेक्ट करता है वो है लेबर। फिर तीसरा हमने क्या पढ़ा था, कैपिटल। फिर चौथा क्या हमने पढ़ा था, एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में पढ़ा था। तो पहला फैक्टर हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था लैंड। लैंड में ही हम लोग क्या करते हैं, अपने फैक्ट्रीज वगैरह मशीनें वगैरह इंस्टॉल करते हैं। अब हम लोग सेकेंड फैक्टर देखने वाले हैं जिसका नाम है labour. We have seen that land is an important source for earning of a livelihood. हमने पढ़ा हुआ है कि अपने लाइवलीहुड को सर्वाइव करने के लिए और पैसा अर्न करने के लिए जो है लैंड जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है। Land is needed not just for production of goods and services but also for residential purpose. अब लैंड का जो यूज होता है या लैंड की जो जरूरत पड़ती है वो सिर्फ और सिर्फ गुड्स और सर्विस के प्रोडक्शन के लिए नहीं पड़ती है, बट इसके अलावा रेसिडेंशियल पर्पस के लिए भी जो है जरूरत पड़ती है। अब रेसिडेंशियल पर्पस का मतलब क्या होता है, जहां पर आप रहते हो वो जो घर बना हुआ है वो लैंड पर ही तो बना हुआ है ना। तो लैंड जो है फैक्ट्रीज के अलावा भी घर के लिए भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। If you do not have a house, what would your family do? मान लो अगर आपके पास एक फैम-, घर है, घर नहीं है, तो आपकी फैमिली क्या करेगी, आपकी फैमिली कहाँ रहेगी, आपको घर की जरूरत तो पड़ेगी ना। They would probably rent a house to live in. अगर आपके फैमिली के पास या आपके पास घर नहीं है तो आपकी फैमिली या आप क्या करोगे, रेंट पर रहोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं भिलाई में रहता हूं, मैं यहाँ भिलाई का लोकल नहीं हूं, ठीक है, तो मैं भिलाई में क्या करता हूं, किसी एक जगह पर जो है रेंट पर लेकर क्या करता हूं, यहाँ पे रहता हूं, जबकि मेरा ओरिजिनल घर कहाँ है, दूसरे जगह पर है। Many families in the city live in rented house. और बहुत सारी ऐसी फैमिलीज हैं जो कि क्या करती हैं, रेंट पर जो है अलग-अलग सिटीज में, रायपुर में, बिलासपुर में, दुर्ग में, भिलाई में जो है रहती हैं। They have to spend part of their income to pay the rent. और मैं जहां जॉब करता हूं, जॉब से मुझे जितनी भी सैलरी मिलती है, ठीक है, उस सैलरी का कुछ हिस्सा जो है मैं क्या करता हूं, जो घर के मालिक हैं उसको रेंट में जो है हर महीने जो है क्या करता हूं, मैं देता हूं। In Raipur, only 20% of the slum dwellers have title deeds to land patta to build their own houses. हम लोग रायपुर का एग्जाम्पल लेके समझ रहे थे सारे चीजों को। तो रायपुर में जितने भी स्लम एरिया पर रहने वाले जो लोग हैं उसमें से सिर्फ 20% लोग ऐसे हैं जिनके पास पट्टा है। पट्टा मतलब एक तरीके से आप समझ लो कि एक जो है डॉक्यूमेंट होता है जो कि जमीन के मालिक को दिया जाता है, ठीक है। जैसे आपके पास बाइक है तो बाइक का लाइसेंस होता है और बाइक का क्या होता है, आरसी होता है, ठीक है। आरसी का मतलब क्या होता है कि उस पेपर में, उस डॉक्यूमेंट में उस बाइक का पूरा डिटेल होता है और उस बाइक का मालिक कौन है उसका नाम लिखा होता है। जैसे आपके नाम पे एक गाड़ी है तो आपको एक आरसी बुक जो है कंपनी देती है, जिसमें आपका नाम, आपके पापा का नाम, मोबाइल नंबर, व्हीकल्स का डिटेल और वो प्रूफ रहता है कि ये गाड़ी आपकी है, आपने चोरी नहीं की है। उसी तरीके से जमीन को खरीदने बेचने के समय जो है एक पट्टा होता है। आप लोगों के गांव में भी आपकी जमीन होगी तो आपने सुना होगा अपने घर वालों से पट्टा के बारे में, ठीक है। तो पट्टा जो होता है एक तरीके का लीगल डॉक्यूमेंट होता है जो कि लोगों को दिया जाता है उस घर का, जमीन का मालिक बनाकर। तो रायपुर में रहने वाले जितने भी स्लम है उसमें से सिर्फ 20% लोगों के पास क्या है, पट्टा है। मतलब 20% लोगों के पास खुद की जमीन है, जिस जमीन पर वो क्या कर सकते हैं, घर बना सकते हैं। Some dwellers also need civic facilities like drinking water, sanitation, toilet, public health center, school, etc. like any other citizen. और जिस तरीके से बाकी सारे लोगों को अदर फैसिलिटीज चाहिए होता है, उसी तरीके से स्लम, स्लम मतलब होता है झुग्गी झोपड़ी, शहर से दूर रहने वाले लोगों को भी पीने का पानी चाहिए होता है, टॉयलेट चाहिए होता है, हेल्थ सेंटर चाहिए होता है, स्कूल चाहिए होता है। तो भले इनका घर जो है यहाँ पर नहीं है, लेकिन कहीं भी रहें, इनको रहने के लिए बेसिक फैसिलिटीज तो चाहिए है ना। ये बेसिक फैसिलिटीज के बिना वो अपना लाइफ कैसे सर्वाइव करेंगे, ठीक है। अब देखो रायपुर का ही एग्जाम्पल लेकर यहाँ पर वर्क डिस्ट्रीब्यूशन बताया है कि किस तरीके से यहाँ पर लो इनकम जो फैमिलीज हैं वो रायपुर में कितने कितने परसेंटेज में जो है डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो आप देख सकते हो ये बहुत बड़ा पिंक वाला जो पोर्शन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, अनस्किल्ड लेबर को। अगर हम लोग बात करें 100 लेबर की तो 100 में से 55 लेबर्स ऐसे हैं जो कि अनस्किल्ड हैं। अनस्किल्ड है मतलब ये दिहाड़ी मजदूर हैं, इनको कोई टेक्निकल नॉलेज नहीं है, ये कोई मशीन, कोई, कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज जो है रन नहीं कर सकते। इनसे आप, अ, क्या करा लो, हार्ड वर्क करा लो, इनको हार्ड वर्क जो है आता है, अनस्किल्ड है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा कि 19% लोग ऐसे हैं जो कि स्किल्ड हैं। तो 100 में से 55 लोग कौन हो गए, अनस्किल्ड हो गए। सिर्फ और सिर्फ 19% लोग ऐसे हैं जो कि स्किल्ड हैं। स्किल्ड मतलब या तो उनको कारपेंटरी का काम आता है, या इलेक्ट्रिशियन का काम आता है, या कोई दूसरा और काम आता है जिसको उन्होंने सीखा है, तो उनको कहते हैं हम लोग स्किल्ड वर्कर्स। उसके बाद देखो 17 लोग ऐसे हैं जो कि फैक्ट्री में काम करते हैं। बहुत सारे फैक्ट्री से रायपुर में हमने पढ़ा था, कौन कौन सा था, उरला था, सिलतरा था, ये बहुत फेमस जो है क्या है, इंडस्ट्रियल एरिया है रायपुर के, तो वहां पर जो है फैक्ट्री वर्कर्स हैं। 100 में से सिर्फ और सिर्फ 9 लोग ऐसे हैं जो कि क्या है, इंटरप्रेन्योर हैं। एंटरप्रेन्योर का मतलब होता है कि जो नई फैक्ट्रीज, नया दुकान, नया रेस्टोरेंट ओपन करते हैं उसको बोलते हैं इंटरप्रेन्योरशिप। तो आप समझ सकते हो कि 100 लोगों में से इतना इतना परसेंट जो है क्या है, रायपुर में रहने वाले जो है क्या क्या काम जो है करते हैं। अब आगे देखते हैं labours in a city Raipur as an example. अब रायपुर में देखते हैं कि किस तरीके से लेबर जो है काम करते हैं, क्या इनको पूरा का पूरा जॉब मिल जाता है या फिर इनको भी जो है जॉब के लिए इधर उधर भागना पड़ता है। ठीक है, देखो एक आपको कॉमन चीज मैं समझाता हूं। देखो जॉब जो है, मान लो हमारे यहाँ रायपुर में मान लो एक हज़ार लोगों की जरूरत है, एक हज़ार लोगों को हम जॉब जो है प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन इस एक हज़ार लोगों, इस एक हज़ार पोस्ट के लिए दस हज़ार लोग खड़े हुए हैं ना, तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होने के कारण क्या होता है, जितना भी जॉब वैकेंसी निकलता है, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, वो हमेशा कम ही पड़ जाता है, ठीक है। और उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है, पॉपुलेशन। तो रायपुर में रहने वाले सारे वर्कर्स को जॉब मिल रहा होगा, हमेशा जॉब मिलता होगा, ऐसा कोई गारंटी नहीं है, उनको भी कई बार जो है जॉबलेस जो है होना पड़ता है। Apart from land, the development of a city depends on the people who can work in the factories, offices, shops, school and other institution. देखो जमीन के अलावा वहां पर जो है फैक्ट्री हो गया, चाहे स्कूल हो गया, चाहे ऑफिस हो गया, वहां पर जो है काम करने वाले जो लोग होते हैं उनका भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है डेवलपमेंट में, ठीक है। रायपुर आज इतना डेवलप्ड कैपिटल बन चुका है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी फैक्ट्रीज हैं, बहुत बड़े-बड़े ऑफिसेस हैं, बहुत बड़े-बड़े मॉल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, अच्छे-अच्छे स्कूल्स हैं, इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं। तो ये सब चीजों के कारण ही कोई सिटी जो है क्या होता है, डेवलप होता है। और इन फैक्ट्रीज, ऑफिसेस, स्कूल, हॉस्पिटल्स को जो है अच्छा करने का काम कौन करता है, यहाँ पर काम करने वाले जो एम्प्लॉइज होते हैं वो, ठीक है। आप लोग जैसे रायपुर के जो होंगे उनको पता होगा कि रायपुर में बहुत अच्छे अच्छे स्कूल हैं, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, उन टीचर्स के नाम के कारण वो स्कूल क्या होता है, फेमस होता है। किसी हॉस्पिटल में बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर्स होने से उस हॉस्पिटल की रेपुटेशन बढ़ती है। तो इस तरीके से लैंड के अलावा जो है, लैंड के अलावा जो है दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जो कि डेवलपमेंट में की रोल प्ले करता है, वो है लेबर या एम्प्लॉय है। Raipur is no different. Industrial growth has drawn many people to live in the city, both from within and outside the state. जब किसी भी स्टेट में या किसी भी जगह पर इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है तो उस इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण क्या होता है, आसपास के लोगों को तो जॉब मिलता ही है, साथ ही साथ बाहर के लोगों को भी क्या होता है, जॉब मिलता है। और बाहर के लोग जो है क्या करते हैं, स्पेशली जो रूरल एरिया के जो लोग हैं वो जहां पर इंडस्ट्री सेटअप होता है वहां पर आकर क्या करने लगते हैं, बसने लगते हैं। तो रायपुर में भी क्या है, आसपास के बहुत सारे गाँव के लोग, इसके अलावा बहुत दूर दूर के लोग, सरगुजा बस्तर के लोग भी जो है रायपुर में जॉब की तलाश में आते हैं और यहाँ पर फैक्ट्री वगैरह में क्या करते हैं, काम करते हैं। The growing population and expanding economy have boosted the service sector. अब देखो इसके अलावा देखो इंडस्ट्रियल सेक्टर तो एक बहुत ही अच्छा जॉब प्रोवाइड करता ही है, साथ ही साथ एक सर्विस सेक्टर भी है, सर्विस सेक्टर में भी बहुत सारे लोगों को जॉब मिलता है। Many people have come from other state and various parts of Chhattisgarh to work in a factories and the different services.
छत्तीसगढ़ के बहुत सारे अलग-अलग हिस्से के जो लोग हैं वो यहाँ पर आकर रायपुर में आकर क्या करते हैं, फैक्ट्रीज में या अलग-अलग सर्विसेज में जो है काम करते हैं। A large part of the workforce communicates daily from the neighboring rural area. People can come from within a 25 kilometer radius on cycle and other modes of transport. जहां पर इंडस्ट्री सेटअप है वहां के आसपास के 25 से 30 किलोमीटर के जो लोग हैं वो डेली क्या करते हैं, साइकिल से, बाइक से, ऑटो से, बस से क्या करते हैं, फैक्ट्रीज पर आकर काम करते हैं और शाम को फिर क्या करते हैं, वापस जाते हैं। तो खासकर जो रायपुर वाला उरला सिरतला वाला एरिया है, यहाँ पर जो वर्कर्स हैं ये आसपास के हैं, तो आसपास के जो वर्कर्स हैं वो क्या करते हैं, साइकिल पर आते हैं और अपना काम करते हैं, फिर काम खत्म करने के बाद जो है चले जाते हैं। <clears throat> They include daily wages earners, unskilled and skilled workers such as electrician, mechanics, fabricators, some of whom work in factories. अब इसमें जो भी वर्कर जो आते हैं 25-30 किलोमीटर दूर दूर से फैक्ट्री पर काम करने के लिए, ऑफिस में काम करने के लिए, इसमें बहुत सारे लोग जो होते हैं वो इलेक्ट्रिशियन होते हैं, बहुत सारे लोग जो होते हैं मैकेनिक्स होते हैं, बहुत सारे लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, कारपेंटर का काम करते हैं, प्लम्बिंग का काम करते हैं और अलग-अलग कंस्ट्रक्शन वाले इंडस्ट्री में जो है क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं ये आसपास के लोग। Another category of labor includes supervisor, manager, accountants and who are employed in factories and other business. इसके अलावा इन वर्कर्स के ऊपर में इन सबको कंट्रोल करने के लिए, मैनेज करने के लिए जो है मैनेजर्स होते हैं, सुपरवाइजर होते हैं, अकाउंटेंट होते हैं, जो कि इन्हीं फैक्ट्रीज और इन्हीं बिजनेसेस पर क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। जैसे आप लोग किसी होटल में खाना खाने गए होगे तो होटल में खाना खाने जब जाते हो तो आप वहां पे देखोगे कि जो वेटर होते हैं वो सामान लेकर आते हैं। फिर एक देखोगे वहां पर क्लास जो कि खाना जब आपका खत्म हो जाता है तो प्लेट उठाते हैं, टेबल को साफ करते हैं, या दूसरे कैटेगरी के लोग हो गए। तीसरे जो होते हैं जो कि काउंटर पर बैठे होते हैं, जो कि पैसे क्या करते हैं, लेते हैं और आपको क्या करते हैं, बिल वगैरह प्रोवाइड करते हैं। चौथा जो होता है वो उस होटल का क्या होता है, मैनेजर होता है, जो कि पूरा देखरेख करता है, किसी को कोई सर्विस में प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। तो इस तरीके से एक ऑफिस में, एक, एक इंडस्ट्री में, एक फैक्ट्री में बहुत सारे अलग-अलग लेवल पर काम करने वाले जो लोग होते हैं वो अवेलेबल रहते हैं। The service sector is also diverse depending on the kind of services people are engaged in. Generally, the service cover wholesale and retail trade, transport and warehousing, hotels, restaurant, mobile, internet, finance and the insurance, education, health, entertainment and administration. देखो, जब हम लोग सर्विस सेक्टर की बात करते हैं तो सर्विस सेक्टर में सिर्फ और सिर्फ ट्रांसपोर्ट नहीं आता, ट्रांसपोर्ट, अ, मतलब इसमें बहुत सारे सेक्टर्स आते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट हो गया, वेयर हाउस हो गया, होटल हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, मोबाइल हो गया, इंटरनेट हो गया, बैंकिंग हो गया, फाइनेंस हो गया, हेल्थ हो गया, ये सारे के सारे जो है सर्विस सेक्टर के अंडर में जो है आते हैं।
The people who tra- traditionally migrate to the city mostly belong to the landless rural families, but the continuing slump in agriculture displacement and lack of employment opportunities in the villages are leading to large number of people from scheduled caste, scheduled tribe and other backward classes migrating to the urban area in search of employment. अब देखो, जो गांव से जो काम करने वाले जो लोग आते हैं रायपुर शहर में या किसी भी फैक्ट्री वाले लोकेशन पर, ये खासकर ऐसे लोग होते हैं जिनके पास एग्रीकल्चर करने के लिए कोई लैंड नहीं होता है। ऑब्वियस ही बात है, जिसके पास खेती करने के लिए जमीन नहीं है वही तो जॉब की तलाश में शहर की तरफ आएगा। जिसके पास ऑलरेडी खेत हो क्या करेगा, अपनी खेती में जो है क्या करेगा, फसल उगाएगा। तो ये जितने भी लोग जो फैक्ट्रीज में आकर काम करते हैं रूरल एरिया के, ये ऐसे लोग होते हैं जिनके पास जो है जमीन नहीं होती है। साथ ही साथ ये क्या करते हैं, scheduled tribe, scheduled caste, backward class के लोग जो होते हैं, जिनके पास जो है प्रॉपर गांव में रहने के लिए जो है एम्प्लॉयमेंट नहीं रहता, वो शहर की तरफ जो है आते हैं। A survey report reveals that 49% of the population residing in Raipur slum are scheduled caste. Slum area में रहने वाले रायपुर में जितने भी लोग हैं, उस रायपुर में रहने वाले सारे स्लम एरिया के लोग में से 49% लोग वो हैं जो कि क्या हैं, शेड्यूल्ड कास्ट वाले हैं, एससी वाले हैं। 26% ऐसे हैं जो कि ओबीसी हैं, 13% लोग ऐसे हैं जो कि माइनॉरिटीज हैं, और 9% क्या है, शेड्यूल्ड ट्राइब है, और 2% ऐसे लोग हैं जो कि दूसरे स्टेट से जो है आकर काम करते हैं। जैसे हमारे छत्तीसगढ़ में जो उड़ीसा के, झारखंड के, मध्य प्रदेश के बहुत सारे वर्कर्स जो होते हैं वो यहाँ आकर रह कर क्या करते हैं, काम करते हैं। According to 2011 census, the working population residing within the municipal limits of Raipur city total 3.76 lakh people. 2011 के जनगणना के अनुसार सेंसस के अकॉर्डिंग रायपुर सिटी में जो वर्कर्स हैं उनका जो नंबर है वो अप्रोक्सीमेटली 3.76 लाख है। ये बाहर से आए हुए लोग हैं, रायपुर के ही लोग नहीं हैं, आसपास के लोग हैं या दूर दराज से आए हुए लोग हैं जो कि यहाँ पर क्या करते हैं, जॉब के लिए जो है आते हैं और यहाँ पर वर्क करते हैं। Around 40% of the working people in urban India are self employed. अगर वहीं पर पूरे इंडिया लेवल की बात करें तो इंडिया में 40% लोग ऐसे हैं जो कि क्या करते हैं, जो अर्बन एरिया में रहते हैं स्पेशली, वो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब उनका खुद का दुकान है, हॉस्पिटल है, स्कूल है, कॉलेज है, वो खुद का है। लेकिन अर्बन एरिया में रहने वाले लोगों का है, रूरल एरिया में रहने वाले लोगों के पास तो कुछ है ही नहीं, तभी तो काम की तलाश में यहाँ आते हैं ना। Another 50% are in salary job. और जो भी शहर में रहने वाले लोग हैं, शहर में रहने वाले लोगों में से 40% लोग के पास खुद का एम्प्लॉयमेंट है और 50% लोग शहर में रहने वाले लोग ऐसे हैं जिनको सैलरी मिलती है। सैलरी मतलब ये टीचर हैं, डॉक्टर हैं, सीए हैं या कोई दूसरा चीज है। लेकिन अर्बन एरिया के जो लोग होते हैं वो ज्यादातर जो है क्या करते हैं, मतलब फैक्ट्रीज वगैरह में काम जो है नहीं करते हैं, लेबर बहुत ही कम होते हैं। दो चार परसेंट लोग ही ऐसे होते हैं जो कि फैक्ट्रीज में जाकर अर्बन एरिया के लोग काम करते हैं। बाकी अर्बन एरिया के जो लोग होते हैं वो खुद से जनरेट करते हैं काम और फैक्ट्रीज वगैरह में काम करने नहीं जाते।
The situation in Raipur is unlikely to be different. और जो सिचुएशन रायपुर में है वही सिचुएशन पूरे इंडिया में भी है कि अर्बन एरिया के जो लोग होते हैं वो वर्कर्स नहीं होते हैं, वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं या सैलरीड होते हैं। खासकर जो वर्कर्स होते हैं वो कहाँ के होते हैं, रूरल एरिया के होते हैं, जिनके पास जो है गांव में कोई काम करने के लिए अपॉर्चुनिटी जो है नहीं रहती है। तो इस वीडियो में यहीं तक देखते हैं। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो अर्बन एरिया में रहने वाले लोग हैं, जिसमें से 40% लोग क्या हैं, 40% लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। तो ये सेल्फ एम्प्लॉयड लेबर के बारे में जो है हम लोग अगले वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।